Friends good morning class eighth Sanskrit fifth chapter. बेटा ये व्याकरण पोर्शन है उपपद विभक्ति। तो फिफ्थ चैप्टर फ़र्स्ट लेक्चर। जब किसी पद विशेष के कारण किसी खास विभक्ति का प्रयोग होता है तो उसे उपपद विभक्ति कहते हैं। क्या कहते हैं बेटा? उपपद विभक्ति। जैसे नगरम परितः वृक्षा संति। तो उभय ये क्या होता है? चारों ओर, चारों तरफ़, ठीक है। तो ये नगरः परितः वृक्षा संति, शहर में के पास क्या है? तरफ़ वृक्ष है। पुत्र जनकेन सा भ्रमति, पुत्र पिता के साथ घूमता है। तो यहाँ परितः और सह पद के कारण नगर में द्वितीय और जनकेन में तृतीया विभक्ति का प्रयोग हुआ है। प्रथमा संबोधन को छोड़कर द्वितीया से लेकर सप्तमी तथा उपपद विभक्ति का प्रयोग होता है। अब चलिए द्वितीय विभक्ति देखिए बेटा। अभितः में चारों ओर सम्मुख, परितः में चारों ओर, उभयता कहते हैं दोनों ओर, प्रति की ओर और बिना बिना, धिक कहते हैं धिक्कार को, प्रक्ष होता है पूछना। तो भवनम इसमें द्वितीय विभक्ति का बेटा प्रयोग हुआ है। भवनम अभिता वृक्षा संति, ये क्या है? द्वितीय विभक्ति। ग्रामम परितः वनम अस्ति, मार्गम उभयतः पुष्पाणि संधि, इसमें क्या है? सब में द्वितीय विभक्ति का प्रयोग हुआ है। सीता रामम बिना कुत्रापि न गच्छति, सीता राम के बिना कहीं भी नहीं जाती। दुष्टम धिक, दुष्ट को धिक्कार है। अध्यापक छात्रम प्रश्नम पृच्छति, अध्यापक छात्र से क्या पूछता है बेटा? प्रश्न। अब तृतीय विभक्ति देखिए। सह मिस साथ, बिना मिस बिना, हीना मिस से रहित, अंग विकार, ये अगर कहीं विकार है हम तो वहाँ पे हम तृतीया विभक्ति का प्रयोग करते हैं। अलम निषेध मत करो। देखिए यहाँ अहम मित्रेण सह पठाम, तो सह ये साथ, मित्रेण सह पठाम, सह के योग में तृतीया विभक्ति का बेटा प्रयोग हुआ है। ज्ञानेन बिना नरः पशु भवत, बिना के योग में तृतीया विभक्ति का प्रयोग हुआ है। धनेन हीना नर न शोभते, धन से हीन व्यक्ति नहीं शोभित होता, इसमें भी तृतीया विभक्ति का प्रयोग हुआ है। भिक्षुका नेत्राभ्याम अंधा अस्ति, अगर अंग में कोई विकार आता है तो हम तृतीया विभक्ति का प्रयोग करते हैं। अलम कोलाहलेन, तो भिक्षुका नेत्राभ्याम अंधा अस्ति, वो नेत्र से अंधा है। अलम कोलाहलेन, यहाँ पे शोर मत करो, तो ये यहाँ पे तृतीया विभक्ति का प्रयोग हुआ है। अब देखिए चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग हम कहाँ करते हैं बेटा? चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग देने के योग में करते हैं। जैसे राजा विप्राय धनम यच्छत, तो राजा उसको राजा किसको, भिक्षुक को, वो सॉरी राजा ब्राह्मण को धन देता है। यच्छति मीन्स देता है, देना। तो देने के योग में हमने चतुर्थी विभक्ति का यहाँ पे प्रयोग किया। तो नमः नमस्कार, श्री गणेशाय नमः, नमस्कार के योग में भी चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग हुआ है। स्वाहा, ये स्वाहा के योग में देवता को प्रदान करने के योग में चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग हुआ। कोई चीज अच्छी लगती है तो यहाँ पे चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग होता है। जैसे बालकाय मोदकम रोचते, बच्चे को लड्डू अच्छे लगते हैं तो यहाँ पे चतुर्थी विभक्ति का बेटा प्रयोग हुआ है। अब आपका ये लेक्चर यहीं तक, अगला लेक्चर कल पढ़िएगा। आप लोग अपना होमवर्क नोट कीजिए। अब आप लोगों का बेटा ये होमवर्क है, इसमें ये द्वितीया विभक्ति, तृतीया विभक्ति, चतुर्थी तक आपको अपनी नोटबुक पे लिखना है और समझना है। अगला लेक्चर कल पढ़िएगा। Thank you class.